दोस्तो कल जो है हरा दिया स्रिलंका ने इंग्लैंड को और जो इंग्लैंड के बाकी के तीन मुकाबले बच्चे है वो है आस्ट्रेलिया, न्यूजिलैंड और इंडिया ये तीन बड़ी टीम्स के साथ में इंगलायन को खेलना है और ऐसे में इंगलायन के सेमी फाइनल में कौलिफाय करने के चांसे कितने परसंट है अगर वो एक मैच जीतेगी, दो मैच जीतेगी या फिर वो तीनों मुकाबले हार भी जाती है तब भी इंगलेंड के overall कितने percent chances है कि वो qualify करेगी इस वीडियो में आप सभी को जो है सारी जानकारी दे दूँगा आपको जो है हमारे इस YouTube चैनले के ओपर एक quality content मिलेगा एक जो है informative quality content मिलने वाले हैं तो जरूर से like करके रख दीजिए दोस्तों एक बार फिर से बोलता हूँ क्रिकेट में जो है चमतकार बहुती कम होते है जैसा कि सिरलंका ने इंगलेंड को हराया है ये जो है बार बार दोहराया नहीं जाएगा इंगलेंड जो है काफी मजबूर टीम है वो जो है आने वाले टाइम में bounce back जरूर से करेगी अब बात करेते हैं इंगलेंड के team के semi final में qualify करने के chances कितने percent बचते है अब सबसे पहले बात करते हैं आखिरकार इंगलेंड के कितने percent chances है इंगलेंड के जो है कुल तीन मुकाबले बचे है अगर माल लेजें इंगलेंड के team वो तीनों मुकाबले हार जाती है आस्ट्रेलिया, नूजिलेंड और इंडिया के साथ में तब भी जो है इंगलेंड के 13% chances है कि इंगलेंड के team semi final में qualify कर सकती है अब माल लेते हैं कि इंगलेंड के team अगर 3 में से 1 मुकाबले जीती है तब इंगलेंड के team 83% chances है कि इंगलेंड के team प्ले आफ में qualify कर जाएगी अगर इंग्लियांड के टीम 3 में से 2 मुकाबलेfred जीड जाती है तब 100% कन्फरम हो जाएगा कि इंग्लियांड के टीम सेमी फाइनल में कॉलीफाइ कर जाएगी तो दोस्तो यहाँ भी इंग्लेंड के लिए खुश खबरी यह है कि इंग्लेंड के टीम के अभी फिलाल ओवर ओल 91% चांसेस है कि इंग्लेंड के टीम जो है टॉप फोर में जगा बनाने में कामियाब रहेगी लेकिन दोस्तो हाला कि जो इंग्लेंड के आने वाले मैचेस है वो दोस्तो काफी जादा काटेदार है आस्ट्रेलिया न्यूजिलेंड और इंडिया यह तीनों जो टीम है काफी जादा मजबूत है लेकिन फिर भी इंग्लेंड को जो है सिर्फ एक ही मुकाबला जीतना है कि मैंने आप सभी को बता दिया आगे जो है वीडियोस आती रहेगी अब बस लाइक शियर सब्सक्राइब करना मत भूलिए तब तक के लिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए